हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ जेपी सिंग और आप देख रहे हैं कैमिस्टी गुरुजी चैनल आज जो हम अपना शुरू कर रहे हैं वह हम यहां जो हम इसके टोपिक पढ़ने वाले हैं वह हमारे टोपिक कौन कोन से होंगे एक बार उने हम देख लेंगे ठीक है तो हमारे टोपिक होंगे जो हम इसमें सोट नोट्स में पढ़ेंगे जो लगबग हर साल सी हमारे एक्जाम में आते हैं वह हैं हमारे डबल साल्ट और कॉंप्लेक्स साल्ट ठीक है डबल साल्ट और कॉंप्लेक्स साल्ट फिर इसके बाद में जो हम अग तो फिलाल यही पढ़ेंगे डबल साथ, कॉंप्लेक्स अल्ट, लिगन, कॉंप्लेक्स, इसके बाद में हम इसके कुछ लोंग कोस्टेंस भी पढ़ेंगे, जैसे कि हमारे बात में यह वर्नर कोडिनेशन थियोरी, यह बहुत ही इम्पोटेंट है, ठीक है, हर साल एक्जाम मे और हम इसके करेंगे, फिर इसके साथ-साथ हम इसमें, जो मैट्री और ओप्टिकल सेंप्ट होती है उसे भी हम पढ़ेंगे, सैविन टैप्स की जो होते हैं उन्हें, और एक को सेंप।ेविन बन्र Nations 1, नमबर्ग कार्ण का जाता है वह जो होता है, चिलेत's है, और या affecting और सबसे पहले हम इसमें समझेंगे कि double salt मैली होते क्या है ठीक है डबल साल्ट समझना सुरू करते हैं चलिए तो अब हम सुरू में समझ रहे हैं double salt और double salt के साथ complex salt भी समझेंगे ठीक है आप बड़े ही ध्यान से बड़े सबसे प्यार से आराम से समझेगा आपको समझ में शुरू हो जाएंगे सबसे पहले मैं आपको यह समझादा हूं कि salt क्या होता है ठीक है साल्ट को ही समझ लेते हैं सबसे पहले जो साल्ट है हिंदी में लवन कहते हैं इसे यह क्या होता है साल्ट होता क्या है जब हम किसी acid की reaction कराते हैं ठीक है जब हम किसी acid की reaction कराएंगे किस से बेस से तो acid base reaction से जो बनते हैं एक तो बनता है salt ठीक है और दूसरा इसके साथ में जो बनता है वो बनता है ठीक है यह बनता है जब हम acid base reaction कराएंगे तो एक एक तो बनता है हमारे पास में साल्ट और एक हमारे पास में बनता है अब हम बात करना चाहते हैं किसकी डबल साल्ट की ठीक है जो डबल साल्ट होता है डबल साल्ट में अभियाद रखेगा डबल को एक नट शोड़ दीजेगा साल्ट तो हमने पहली पढ़ लिया साल्ट क्या होता है तो हमारा क्या होता है अब यहां लिखा हुआ है डबल साल्ट का मतलब अगर मैं आपको हिंदी से समझाओं तो डबल का मतलब कितना होता है दो इसका मतलब हम दो साल्ट जब दो है एक साथ जुड जाएंगे तो उसे हम क्या बोल देते हैं डबल साल्ट और डबल said कोंप्लेक्स साल्ट अब कोंप्लेक्स का मतलब अब हिंदी में समझेंगे थे हिंदी से इसका जो निकल जटिल का मतलब जो कठिन साल्ट होते हैं अब इनकी विसेशताइं हम पढ़ने वाले हैं फिलाल कि डबल साल्ट में और कॉंप्लेक्स आल्ट में ऐसा क्या नतर है ठीक है जो इने हमें अलग-अलग समझना पड़ता है जबकि मैं आपको बता दूं कॉंप्लेक्स आल्ट में एक से जादे साल्ट से मिलकर बना होता है और जो डबल साल्ट है वो भी एक से जादे साल्ट से मिलकर बना हुआ होता है मगर बात यह है कि दोनों में डिफ्रेंट क्या है इनमें डिफ्रेंस क्या है तो अगर हम बात करेंगे किसकी डबल साल्ट की तो जो हमारे पास में जो पोटास scheduling है को एक Example है किसका डबल साल्ट आप का फोर्मूला क्या होता है यह 5, aso4 डोर य हला 2 5, as-so4, 5. 6, 24 है ठीक है फोर्मुला किसका होता है यह फॉर्मुला होता है potassium alum का, जब हम इसे water में dissolve कर देंगे तो यह क्या होगा, जिन-जिन से मिलके बनावादा उनमें divide हो जागा, अब ध्यान से आप देखेंगे तो इसमें 2 salt है, एक K2SO4 है और दूसरा क्या है, AL2SO4 का ऐसे, यह है, तो जब आप इसे इहां ध्यान से कितने है, 2 है, मगर इसमें, N и N, कितने है, 2 है, और केटायन है, हमारे पास में, वो कितना है, किये रीएक है, SO4, 2- ठीक है, तो आप इसे यहाँ ध्यान से समझ लीजेगा, एनन कितने है, हमारे पास में 2 है एक K2 और दूसरा कितना है, यहाँ आराम से बता सकते हैं कि यह double salt कून से salt होते हैं double salt वे salt होते हैं जब हम इने पाने में dissolve करते हैं तो यह अपने अन्हीं quinhoंस्ट्टिटेंट्स में divide हो जाते हैं जिन से मिलकर बने वे होते हैं और उन simples iron का test भी यह देते हैं जिससे मिलकर यह salt बने वे होते हैं, अगर हम बात करेंगे किसकी, complex salt की, ठीक है, तो complex salt मिलकर तो बनेगा दो ही simple salt से, ठीक है, एक example हम इसका लेंगे, जैसे कि यह लिए हमने k4, fe, cn का hole 6, यह हमने example लिया, तो यह एक परकार का हमारा क्या है, complex salt है, इनकी जो सबसे man important, जो point है वो यह है, यह एक test देते हैं, किसका complex iron का, ठीक है, यह complex iron का test देते हैं, ठीक है, यह नहीं देते हैं, यह उन्हें ही simple iron का test देते हैं, जिनसे मिलकर यह बने वे होते हैं, मगर बात करेंगे इनकी, तो यह जो हमारे पास में complex salt होते हैं, यह complex iron का test देते हैं, इसी वज़े से ह हम इने क्या बोल देते हैं complex salts जैसे कि यह किस से मिलके बनावा था यह बनावा था फॉर्म के सीन प्लस और इसके साथ में हमने लिए रखा था क्या एफ ई सीन का होल्ट वाइज यह मैं आपको रियक्शन भी समझा हुआ इसके प्लस का और प्लस में ब्रैकिट में रहेगा एफ इन का होल्स और इसके उपर जय है प्रलक कोमप्लेक्स बाइन का च पर पर नहेंDक ठीक है हैं आगर यहां से आपको यह के लिए रहो गया है तो बहुत उच्छी बात ढई इसकी ध्यूरी है वो अब हम इसमें पढ़ना सुरूं करते हूं इसकी definition भी मैं आपको समझाता हूँ चलूंगा ठीक है definition के साथ साथ अगर आपको हिंदी मीडियम से आप पढ़े हैं किलास 12 में तो वहां से आपको यह समझ मा जाएगा क्यों क्यों कि मैं कोशिस करूंगा इसकी हिंदी ट्रांसलेशन की ताकि आपको यह सही से समझ में आजा मैं एक बार फिर कहना चाहूंगा अगर आप चैनल लुकर नए हैं आपने भी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को डाउन इन्टू देर कॉंस्टिटेंट्स कंपाउंड चलि में एक में इसके लिए ले लेता हूं यह जाद बढ़ी आ रहे हैं हाइलाइटर यह आपको लेजर पॉइंट सही से समझाएगा ठीक है यह से देखेगा इस आर एडिशन कंपाउंड ठीक है विच एग्जिस्ट ओनली इन क्रेश्टल लेटिस बट ब्रेक डाउन इन्टू देर कॉंस्टिटेंट्स कंपाउंड वहन डिजोल्व इन्टू वाटर और एनी अधर सॉल्वेंट दा फिजिकल एंड केमिकल प्रोपर्टीज ओव डबल साल्टाल इसेंसियली दा सेम एज दोज ओव दा इंड क्रेश्टल लेटिस जो क्रेश्टल यह अवस्ता में पाए जाते हैं यह एक पर करके क्या होते हैं और जो क्रेश्टल लेटिस में पाए जाते हैं बट ब्रेक डाउन इन्टू देर कॉंस्टिट्वेंट्स और यह अपने कॉंस्टिट्वेंट्स में ब्रेक हो जाते हैं य and dissolve, जब इने dissolve किया जाता है, into water or any other solvent, जब इने water में या और, किसी और solvent में dissolve करते हैं, तो यह अपने उन्हीं constituents में break हो जाते हैं, जिनसे यह मिलकर बने वे होते हैं, ठीक है, the physical and chemical properties of double salt are essentially the same as those of individual compound, जो physical और chemical properties होती हैं double salt की, वो depend करती हैं, या जैसी होती हैं, जिनसे यह मिलकर बने वे होते हैं, ठीक है, जो इनके अंदर जो compound से फेवे होते हैं, उनके जैसी ही इनकी properties होती है, किसकी double salt की, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा, समझ में नहीं आया है, तो एक बार फिर से repeat इसे हम कर लेंगे, ठीक है, double salts जो होते हैं, वे addition compounds होते हैं, जो crystal यह है, जो crystal lattice में पाये जाते हैं, और यह break हो जाते हैं, अपने constituents में, जब हम इन्हें water या any other solvent में dissolve करते हैं, ठीक है, इसकी जो physical और chemical properties होती हैं, यह same होती हैं, इसके individual compound की जैसे, ठीक है, जैसे इसमें कोई भी individual जो इसमें छुपावा compound है, अभी हमने example लिया था किसका, पोटास alum का, तो पोटास alum में जो छिपेवे compounds हैं, हमारे पास में उसमें दो थें, potassium sulphate और aluminium sulphate, तो उसकी जो properties होंगी, पोटास alum की, वो दोनों के जैसी ही होंगी, पोटास, potassium sulphate और aluminium sulphate के जैसी, चलिए इसका अब हमें example देख लेते हैं, ठीक है, तो इसका जो हमारे पास में example है, वो example हमने सबसे जो शुरू में लिया हुआ है, वो हमने सबसे शुरू में क्या लिया हुआ है, इसमें, पोटास alum ही लिया हुआ है, ठीक है, और हमने समझाये कि, पोटास alum सुरू में बनेगा कैसा है, पहलो उसका बनना बताएंगे, फिर उसमें डिवाइडेशन बताएंगे, फिर उसमें बताएंगे कि, कोटेसियम अलम क्या है एक डबल साल्ट है एक साथ मिलाया जाता है और स्थीयुत हो जाता है क्रेस्टलाइद हो जाता है ठीक है आप जिए शिद्रीट यहां से एक समझ सकते हैं कि potassium sulphate और aluminium sulphate के mixture को जब हम water में मिलाते हैं और जो solution है वो कैसा हो जाए crystalline ठीक है तो क्या बन जाता है हमारे पास में potassium alum बन जाती है जिसे हम जो एक परकार का क्या है हमारा double salt है ठीक है फिर इसके बाद में हमने लिखा है कि यह stable कब होता है यह stable होता है only crystalline state में तो it is stable only in crystalline state but when dissolved in water जब हम इसे water में dissolve करेंगे it lost its identity तो यह अपनी identity को देता है and break up into its constituents और यह अपने constituents में break हो जाता है इसके जो ions होंगे वे कौन-कौन से होंगे k-plus होगा al-3-plus होगा रेक्षोफर 2- माइनस होगा अब इसके हमने breakdown वाली reaction दिखा रखे है यह हमने पोडाच अलम लिए है यहां हमने क्या काम करा इसे water में dissolve करका है ठीक है तो हमने इसे काहिम हम वाटर में dissolve करका है तो यहां आप इस चालग से दिखाएंगे यहां इस मैच 2 दिखा सकते हैं तो water तो डिवाइडेबल नहीं होगा क्योंकि water में dissolve है मगर इसके जो और जितने भी हमारे पास में इसके शाल्स ते वे डिवाइड हो जाएंगे जैसे अलग हो जाएगा और इसके बिज़ाद सब्सक्राइब हो जाएंगे यह उन सभी आयन का टेस्ट देंगे जिन से मिलकर बने वे होते हैं तो यह हमारे अनुसार एक परकर का कैस हो जाएगा डबल साल्ट एक बार फिर बता दूं डबल साल्ट की जो सबसे इंपोटेंट और सबसे मैन जो प्रोपर्टीज होती वो यही है कि डबल साल्ट उन सभी आयन का टेस्ट देता है जिन साल्ट से वो मिलकर बना हुआ होता है अब बात करेंगे इसके दूसरे एक्जाम्पिल के तो हमारे पास में जो इसका दूसरे एक्जाम्पिल हमने इसक सेम कंडिशन इसकी भी बिर्कुल पोटास एलम के जैसी ही है कैसे बनाएंगे कैसे लिखेंगे वो थियोरी आपको लिखी भी मेरे पीसे चमक भी रही होगी और चलिए एक बार इसको फिर एकस्पिलिन कर लेते हैं ताकि आपको कोई भी इसमें डाउट ना रहें तो हमने इस नोट्स में आता है कोस्टन जो हम अभी पढ़ रहे है ठीक है वहन फैरस सलफेट एंड ऐलमिनियम सलफेट और मिक्स इन सॉलूशन ठीक है निमिक्स इन सम आमांट इन सॉलूशन एंड दा सॉलूशन इसक्रेस्ट लाइन ठीक है तो हमारे क्या बन जाएगा इसमें हमारे हो जाता है क्रेस्ट लाइं ठीक है तो क्या बन जाता है मोशर्ट बन जाता है ठीक है मगर क्या है Hip生 Salt तो हमारे पास में है सबसमें F s-04 यह हमारे पास में है भार सरफरड जो F nh4 का好啦 e s-test pro r sake यह हमारे पास में अप्र कुछ मातर में हमारे पास में क्या है जब तिनों को אכुछ महाणास में तो मैं हमारे पास में Mohlralt सलट بن जाएगा जो एक पर्कार का क्या है double salt है क्यों है double salt हम यहान समझजा देंगे भी क्योंकि यह stable होता है crystaline state में it is stable only in crystaline state अगर हम इसे किसी और state में रखने की hydroch 카िango कोशिस करेंगे तो यह उसमें stable नहीं हो बात आपको सही से समझ में आ गयी होगी ठीक है interrupting crystaline state में यह कैसा होता है, solid होता है पार जब हम इसे water में dissolve करते हैं तो ये भी अपनी जो identity है अपनी पहचान है, उसे क्या कर देता है lost कर देता है, खो देता है ठीक है, और break हो जाता है, काई में अपने constituents में, उन ions में जिन से मिलकर बनावा होता है किसमें, Fe2+, NH4+, आपको सही तरीके से समझ में आ गया है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूले, ठीक है वीडियो आपको रोज मिलेंगी चलिए अब हम इसका देखते हैं, इसका अगला point जो हमें अगला topic इसका पढ़ना है वो हमारा अगला topic है, इसका complex salt अब complex salts भी क्या होते हैं, ये भी molecular और addition compounds ही होते हैं ठीक है, which retain their identity even in solution, जो solution में अपनी identity को बनाए रखते हैं, ठीक हैं? and the property of which are different from those of their constituents, और इनकी जो properties होती है, complex salts की वो different होती है, किस से इनके जो constituents होते हैं उनसे, ठीक है, called complex salt or coordination compound, ये कहलाते हैं क्या, complex salt or coordination compound नहीं समझ भाए, एक बार फीर समझा देता हूँ ये भी molecular or addition compounds ही होते हैं, which exist only in, sorry molecular or addition compound which retain their identity even in solution, जो solution में अपनी पहचान बनाए रखते हैं, ठीक है, और वे जो पहले वाले थे, हमने जो double salt पड़े थे ठीक है, नहीं, which lost their identity even in solution, वे अपने identity को देते हैं, ठीक है, lost कर देते हैं किसमें, solution में और any other solvent में, मगर ये अपनी identity बनाए रखते हैं water में भी और any other solvent में ठीक है, और इनकी जो chemical और physical properties होती हैं, वे different होती हैं, इनके constituents से ये कहलाते हैं क्या complex salt और coordination compound, चलिए इसके example अब हम यहाँ देख लेते हैं, तो हमने जो यहाँ सबसे सुरू में इसका एक example लिया है, वो हमने किसका लिया था है, potassium ferro-signide लेंगे, यह हमने लियावा है, इसमे फैरस-signide और फैरस-signide की reaction किससे करा देंगे, potassium साइनाइड से तो क्या बन जाएगा, potassium ferro-signide, जब हम इसे water में dissolve करने की कोशिश करेंगे, किसी और any other solvent में dissolve करने की कोशिश करते हैं, तो यह किस-का test देता है, K-plus का, और F-E-CN6-4-ion का, यह दो test देता है, जो हमारे पास में यह वाल आयन है, यह हमारे पास में क्या है, यह complex iron है, और जो complex iron का test देता है, वे सब क्या होते हैं, complex compound, चलिए एक बार इसकी theory को भी समय लेते हैं, ठीक है, वहने solution of ferrous sulfate, ferrous cyanide in mix with potassium cyanide, जब ferrous cyanide के mixer, mix को mix करते हैं, वहने solution of ferrous cyanide, जब ferrous cyanide के solution को mix करते हैं, in mix with potassium cyanide, potassium cyanide के साथ में mix करते हैं, तो potassium ferrous cyanide is formed, तो potassium ferrous cyanide जो है, वो बन जाता है, which in aqueous solution does not give the test of F-E-2 प्लस एंड CN- जो एक्वर सोलूशन में FE2 प्लस और CN- का टेस्ट नहीं देता है बट गीव दा टेस्ट ओफ फेरोसाइनाइड आयन जो फेरोसाइनाइड आयन का टेस्ट देता है इट मींस FE, इट मींस K4 FE CN का होल 6 इसे कोडिनेशन कंपाउंड इसका मतलब यह है कि जो K4 FE CN 6 है ठीक है K4 FE CN 6 जो है क्या है कोडिनेशन कंपाउंड है ठीक है क्यों है कंपाउंड क्यों क्योंकि यह टेस्ट देता है किसका एक कॉंपलेक्स आयन का कॉंपलेक्स आयन का टेस्ट देता है और साथ साथ जो animals होते हैं उनों में भी पाये जाते है। चलि इसका जो दूसरा example मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि हमारे पारच में इसका एक example है किसका blood में पाये जाएuemogilobin का। ठीक है तो जो हिमोगिलोबिन है वो किसका complex compound है वो complex compound होता है किसका iron का ठीक इसी परकार से जो हमारे पास में plants होते हैं उनमें भी एक coordination compound पाया जाता है जिसे हम क्या बोल देते हैं chlorophyll और जो chlorophyll होता है chlorophyll में जो जो compound होता है coordination compound होता है chlorophyll होता है किसका mg का और mg second इसका मतलब है इसकी जो oxidation state हो कितनी है दो है ठीक है याद रखिए गा तो इस वीडियो में इतना ही इसके बाद में हम इसकी दूसरी वीडियो पढ़ेंगे वह हम पढ़ेंगे कल ठीक है और जो दूसरी वीडियो होगी हमारे लिखेंड कि अगर वीडियो आपको समझने में कोई प्रोब्लम आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजेगा वीडियो अच्छी लगिए तो भी कमेंट कीजेगा ठीक है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर खर लीजेगा अब ये बैस रोज चलेगा आपका तो यह आसे आपर आमसे केमिस्टीम पड़ सकते हैं